गदर टू रिलीज होने की कगार पर असी प्रतिशत फिल्म की शूटिंग पूरी हुई सानी देओल की फैंस के लिए हाल ही में एक बड़ी खबर सामने आई है जैसे कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि सानी देओल इन दिनों अपनी ब्लॉकबस्टर फिल्म गदर की सीक्वल गदर टू की शूटिंग कर रही है इस फिल्म का फैंस काफी लंबे समय से बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि लंबे वक्त की बाद सानी देओल बड़े परदे पर देखने को मिलने वाले है जब से ये फिल्म का अनॉंसमेंट हुआ है तब से ये फिल्म लोगों के बीच छाय हुई है लेकिन दोस्तों आईए अब हम बात करते हैं इस फिल्म से हाल ही में मिली एक बड़ी खबर को लेकर तो दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म की 80% शूटिंग पूरी हो चुकी है और खुद फिल्म मेगर्स ने इस बात का खुला सकिया है साथ ही सनी देओल और अमीशा पटेल के एक तस्वीर भी शेयर की है जिसमें सनी देओल तारा सिंग के किरदार में नजर आ रहे है तो वहीं अमीशा पटेल सकीना के लुक में देखने को मिल रही है इसी के साथ इंडिन सैनिक और डारेक्टिर अनिल शर्मा भी इस फोटो में नजर आ रही है शूटिंग लखनाओ में चल रही थी जहां अब ये शूटिंग पूरी हो चुकी है बात करें इस फिल्म की तो इस फिल्म में सनी देउल तारा सिंग की भूमिका निभाएंगे और उनका ये किरदार उनकी पिछली फिल्म की तरह ही होने वाला है इसके अलावा फिल्म में अमीशा पटेल वही अपने पुराने किरदार सकीना को इस फिल्म में दोबारा निम्हाएंगी इन दोनों के अलावा फिल्म में उतकर शर्मा देखने को मिलेंगे जो फिल्म में तारा सिंग के बेटे का किरदार निम्हाएंगे गौरफ चोपडा, डॉली बिंद्रा, मीर सरवर, सिम्रत कौर और मनीश वाधवा जैसे और भी कलाकार होंगे जो इस फिल्म में मुख्य भूमिका में नजर आएंगे तो दोस्तो आप कितने एक्साइड़ हो इस फिल्म के लिए अपनी प्रतिक्रिया हमें नजरूर बताएं